नमस्कार, मैं प्रोफेसर रामबख्श, भारतीय भाषा केंद्र, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय, नई दिल्ली। आज हम पाश्चात्य काव्यशास्त्र प्रश्न पत्र के अंतर्गत पाश्चात्य काव्यशास्त्र की PRASHTHBHUMI का अध्ययन करेंगे। इस इकाई के अध्ययन के उपरांत आप प्राचीन यूनानी सभ्यता से परिचित हो सकेंगे, रोमन साम्राज्य और सभ्यता की जानकारी प्राप्त कर सकेंगे और ग्रीक और लैटिन भाषा और उनके साहित्य के महत्व से अवगत हो सकेंगे। ग्रीक रोमन धर्म और यहूदी ईसाई धर्म के बारे में प्रारंभिक जानकारी प्राप्त कर सकेंगे और यूनानी रोमन चिंतन के परिप्रेक्ष्य को समझ सकेंगे। जब भी कोई विद्वान पाश्चात्य काव्यशास्त्र की चर्चा आरंभ करता है तो वो यूनान से प्रारंभ करता है। यूनानी चिंतकों से, प्लेटो और अरस्तु से वो अपना शुरू करता है, क्योंकि पाश्चात्य काव्यशास्त्र का जन्म एक तरह से यूनान में हुआ। उस पाश्चात्य काव्यशास्त्र का जो आज तक विकसित हुई और उस यूनान में भी विशेष रूप से अथेंस में हुआ, जहाँ पर सुकरात, प्लेटो और अरस्तु रहते थे। काव्यशास्त्री नहीं, वरन जो सामान्य रूप से पाश्चात्य जो दर्शन है, साहित्य है, गणित है, जीव विज्ञान है, भौतिक विज्ञान है, इन सब का जन्म यूनान में हुआ। हालांकि प्राचीन जो सभ्यता है, वो जो यूनान की सभ्यता का बहुत सारा ज्ञान है वो अब लुप्त हो गया, अब वो मिलता नहीं, उपलब्ध नहीं। जो थोड़ा बहुत बचा हुआ है उस बचे हुए से हमें यूनान के अतीत के वैभव का पता चलता है, उसका हम अंदाज मात्र लगा सकते हैं कि कितनी महत्वपूर्ण ये सभ्यता थी। हालांकि यूनानी जो सभ्यता है वो संसार की प्राचीनतम सभ्यताओं में से नहीं है, यूरोप की भी ये प्राचीनतम सभ्यता नहीं है। हालांकि ये वो सभ्यता है जो लगातार विकसित हुई है और अब तक उस, अ, सभ्यता की जो परंपरा है वो हमें देखने को मिलती है। इसलिए यूरोपीय सभ्यता, संस्कृति, चिंतन, विचार की जब भी, अ, शुरुआत की या चर्चा की बात करते हैं तो हम यूनान की सभ्यता से चर्चा करते हैं। यूनान की सभ्यता से भी वो जो पुरानी सभ्यताओं का कुछ प्रभाव यूनान पे पड़ा होगा, जिस पर जो बाद में जिस पर ज़्यादा चर्चा नहीं करते, हम सीधा, अ, यूनान से ही शुरू करते हैं। और इसलिए यूनान और रोम ये कई दृष्टियों से बहुत महत्वपूर्ण है। इसलिए इस युग की सम्यक जानकारी के बिना आप यूरोपीय चिंतन को समझ ही नहीं सकते। पाश्चात्य आलोचना में आज भी यदि कोई आलोचक साहित्य का कोई आलोचक नए सिद्धांत को स्थापित करना चाहता है तो वो सबसे पहले प्लेटो या अरस्तु से अवश्य को अवश्य उद्धृत करता है, चाहे वो कलावादी हो या वस्तुवादी। वे यूनानी आलोचक सबके लिए उद्धरणीय है, इसलिए वो सबसे पहले ये बताएगा कि प्लेटो ने इस विषय पर यह कहा और अरस्तु ने इस विषय पर यह कहा, और उसके बाद में वो आगे अपने चिंतन का विकास करता है। तो ये जो है बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन हमारा जो हिंदी का विद्यार्थी है, आमतौर से यूनान और रोम की सभ्यता के बारे में इतिहास के विद्यार्थियों को अगर हम छोड़ भी दें तो साहित्य के विद्यार्थियों को इस यूनान और रोम की सभ्यता की बहुत सारी चीज़ें, प्रारंभिक जानकारियाँ हमारे पास नहीं होती। इस पाठ्यक्रम में हम वो उपलब्ध प्रारंभिक जानकारियाँ और तथ्य आपको बताएंगे जिससे आप यूनानी रोमन सभ्यता को भी समझेंगे और किस किस परिस्थिति में, किस परिप्रेक्ष्य में ये पाश्चात्य काव्यशास्त्र शुरू हुआ। उदाहरण के लिए हमारी जो आज की जनतांत्रिक व्यवस्था है, जो आदर्श व्यवस्था मानी जाती है, उस व्यवस्था का प्रारंभ यूनान में हुआ। जो ओलंपिक खेल दुनिया में सबसे प्रतिष्ठित खेल माने जाते हैं, ये प्रतिष्ठित ओलंपिक खेल की शुरुआत यूनान में हुई। आज संसार का जो सबसे बड़ा धर्म है, जो यूरोप और अमेरिका में तो बहुमत में है, ईसाई धर्म, उसका प्रारंभ यहीं से हुआ। और आज भी रोम ईसाइयों का सबसे पवित्र धर्म स्थल है। सप्ताह और महीने के दिन कैलेंडर का प्रारंभ हुआ। वर्ष का प्रारंभ एक जनवरी से होता है, ये निर्णय रोमन सभ्यता में हो गया था। जूलियस सीजर का जो कैलेंडर था उसमें ये तय हो गया था कि एक जनवरी से वर्ष की शुरुआत होती है। ईस्वी सन का प्रारंभ इसी काल में होता है। और इतिहास की गणना के लिए ईसा मसीह का जन्म बहुत महत्वपूर्ण है। ईसाई धर्म की दृष्टि से तो है ही, लेकिन हम इतिहास की गणना ही या तो कहते हैं ईसा से पहला या ईसा के बाद में। और इसलिए ये जो समय की गणना का जो आधार है ये तो अब वैश्विक स्तर पर स्वीकृत हो चुका है और ये सब उस यूनानी रोमन सभ्यता के समय में हुआ। हाँ, यहाँ एक चीज़ और ध्यान रखने की ज़रूरत है कि ईसा का जन्म शून्य वर्ष में नहीं हुआ, एक वर्ष में हुआ। माने ईसा पूर्व तो पीछे हो गया एक एक वर्ष पहले और ईसा के जन्म के एक वर्ष बाद। तो ये जो शून्य वर्ष है ये शून्य वर्ष गणना में आता नहीं। इसके अलावा एक और भी बात है कि ठीक ठीक ईसा का जन्म कब हुआ था इसको लेकर के भी बहुत मतभेद है, और इसलिए ईसा के एक ठीक ठीक जन्म के समय से ईस्वी सन शुरू होता है ये भी सही नहीं है, बल्कि ईसा के जन्म के तीन चार साल बाद से ये गणना हमारी शुरू होती है, इसे याद रखने की जरूरत है। दूसरी बात, और भी बहुत सारी चीज़ें इसी समय शुरू हुई। अनुवाद का प्रारंभ इसी काल में हुआ और आज भी जो आधुनिक यूरोपीय भाषाएं वो रोमन लिपि में लिखी जाती है, क्योंकि लैटिन से वो शुरू हुआ।
तो वो वहीं की लिपि है। महाकाव्य, त्रासदी, कॉमेडी, सेटायर, काव्यशास्त्र सब का प्रारंभ यूनानी रोमन संस्कृति में हुआ। वर्तमान ग्रेगोरियन जो कैलेंडर है वो फरवरी पंद्रह में पोप ग्रेगोरी ने दिया था। इसका जो पूर्व रूप है वो जूलियस सीजर के काल में ही रोम में प्रयोग में होने लगा था। तो ये गणित है, भौतिक विज्ञान है, राजनीति विज्ञान है, दर्शन विज्ञान है, जीव जीव विज्ञान और क्या नहीं, सबका प्रारंभ किसी न किसी रूप में यूनान और रोम में ही हुआ है। और इसी पृष्ठभूमि में हमें यूरोपीय काव्यशास्त्र का और विशेष रूप से प्राचीन यूनानी और रोमन काव्यशास्त्र का अध्ययन करना चाहिए। अब इस संदर्भ में हमें मोटी मोटी जो इतिहास की जानकारी है वो हमारे विद्यार्थियों को हो जानी चाहिए कि ये यूनान का ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य क्या है। तो यूनान के इतिहासकारों का मानना है कि लगभग 4000 वर्ष ईसा पूर्व यूनान में मानव आबादी बस चुकी थी, उससे पहले ही बस चुकी थी। और एक तथ्य जैसा है कि 1000 से चार सौ निन्यानवे ईस्वी पूर्व में यूनान में नगर राज्यों की स्थापना हो गई और वहाँ अनेक राजाओं का शासन चलता था, जिस नगर, एक नगर का एक राजा। और इस दृष्टि से जो दो नगर शास्त्र चिंतन की दृष्टि से बड़े महत्वपूर्ण माने जाते हैं वह है अथेंस और स्पार्ट स्पार्टा। सन ईसा पूर्व छह सौ तिरासी में अथेंस में राजतंत्र समाप्त हो गया था और उसके बाद अपने ढंग का जनतंत्र उसमें अस्तित्व आ चुका था। और अथेंस के जनतंत्र को समाप्त करने के लिए स्पार्टा ने अनेक बार आक्रमण किए, परंतु अथेंस अपराजित रहा। परंतु युद्ध करते करते कभी जीत हार होती ही रहती है और अंत में सन 404 ईसा पूर्व में स्पार्टा ने अथेंस को पराजित कर दिया और इस पराजय के साथ ही वहाँ का जनतंत्र भी समाप्त हो गया। अब इस जनतंत्र में होता क्या था? होता यह था कि अथेंस में 20 वर्ष से अधिक उम्र के जो सभी जो कुलीन नागरिक होते थे वो आपसी सहमति से सरकार चलाते थे। अब इनकी नियमित नियमित बैठक होती थी और इन बैठकों में सभी नागरिकों को अपना मत व्यक्त करने की आज़ादी थी, वो अपनी राय दे सकते थे। हाँ, दास और स्त्रियां इन बैठकों में भाग नहीं ले पाते थे, उनको राजनीतिक अधिकार प्राप्त नहीं था। ऐसा माना जाता है कि लगभग 430-31 ईसा पूर्व के आसपास अथेंस की जो आबादी आबादी थी वो लगभग 3 लाख थी और उसमें से 1 लाख दास थे। इसके अलावा कुछ व्यापारी और कुछ आगंतुक भी होते थे और जिन्हें ये अधिकार प्राप्त नहीं होते। स्पार्टा द्वारा जो अथेंस की पराजय हुई तो उस पराजय का क्या कारण था? तो उस कारणों में एक कारण यह था कि हारा इसलिए अथेंस क्योंकि अथेंस में जनतंत्र था। मार्क कार्टराइट के अनुसार एरिस्टोफेंस, थुकाइडेस जैसे लोग पहले से ही प्रजातंत्र के विरोधी थे।
उनका ये कहना था कि कोई भी प्रभावशाली वक्ता या लोकप्रिय नेता भावनाओं को खे, खेलकर जनता को बहाकर ले जा सकता था और कोई भी बुरा निर्णय करवा सकता था। और इसे वो उदाहरण भी देते हैं और इसे रेखांकित किया जाना चाहिए कि अथेंस के इसी जनतंत्र ने तीन सौ निन्यानवे ईस्वी पूर्व में सुकरात को मृत्युदंड दिया था। 338 ईस्वी पूर्व में मकदूनिया के राजा फिलिप्स ने अथेंस को अपने कब्जे में ले लिया। यहाँ इस बात का उल्लेख करना आवश्यक है कि सिकंदर महान इसी फिलिप्स का पुत्र था। राजा फिलिप्स ने अरस्तु को सिकंदर का गुरु नियुक्त किया था जब सिकंदर की आयु तेरह वर्ष की थी और यही सिकंदर विश्व विजय के लिए निकला था और भारत तक पहुँच गया था। अब आप इस यूनान के महत्व को और वहाँ के जो बुद्धिजीवियों की ताकत, विशेष रूप से अरस्तु की ताकत को देख सकते हैं, जो किस तरह सिकंदर महान के के माध्यम से राजनीतिक रूप से जो अनुदित हुई। इतिहास के विवरण बहुत अधिक है, बहुत सारी बातें इसमें हो सकती है, लेकिन छोटी मोटी मोटी बातें हमारे विद्यार्थियों को जाननी चाहिए कि एक सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व में रोम ने मकदूनिया को भी पराजित कर दिया। पहले मकदूनिया ने अथेंस को पराजित किया और अथेंस उनके अंदर अंदर आ गया और उसके बाद में फिर एक सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व में रोम ने उसको पराजित कर दिया और फिर अंत में एक सौ छियालीस ईस्वी पूर्व में पूरा यूनान रोम के अधीन हो गया और उसके बाद यूनानी राज्य या यूनान की जो नगर राज्यों का सारा प्रकरण समाप्त हो गया और उसके बाद में रोमन शासन की शुरुआत हो गई। जब भी हम रोमन साम्राज्य की बात करते हैं, रोमन सभ्यता की बात करते हैं, तो उसके भी दो हिस्से, एक है रोमन गणतंत्र जो 509 ईसा पूर्व से 30 ईसा पूर्व तक का काल है, और दूसरा होता है रोमन साम्राज्य का काल जो 30 ईसा पूर्व से चार सौ छिहत्तर ईस्वी तक चलता। यूनान के नगर राज्यों की तुलना में रोमन साम्राज्य अत्यंत विशाल था और उस समय के लोग मजाक में कहते थे कि रोमन साम्राज्य सीमाहीन है, इसकी कोई सीमा नहीं है, अंत तक जहाँ तक पृथ्वी जाती है वहीं तक रोम का साम्राज्य। यूनान की तरह रोमन शासन के दिनों में युद्ध नहीं होते थे। लगभग 200 वर्षों तक इस क्षेत्र में कोई युद्ध नहीं हुआ और हम देखते हैं कि यूनान में हर बार कोई न कोई राजा लड़ ही रहा होता। चार सौ छिहत्तर ईस्वी पूर्व में रोमन साम्राज्य का पतन हो गया। अंतिम रोमन सम्राट रोमुलस थे। कुछ विचारकों ने रोमन साम्राज्य के पतन के कारणों में से एक कारण ये बताया कि ईसाई धर्म भी, जो रोमन साम्राज्य के पतन के बाद सारे पश्चिमी जगत में फैल गया था। ये मोटा मोटी जो समय है उसे हम देख सकते हैं कि ये यूनान रोम कहता। फिर वहाँ का उस समय का धर्म की स्थिति क्या थी, चिंतन किस तरह चलता था, लोग क्या सोचते थे, इस पर अगर हम बात करें तो यूनान मुख्यतः बहु देवी देवताओं में विश्वास करने वाला राष्ट्र था। वो सभ्यता किसी एक अदृश्य ईश्वर में विश्वास नहीं करते थे, बल्कि वो कहते थे कि हर एक काम का एक देवता होता।
और वो मूर्ति पूजक थे, वो पूजा अर्चना करते थे और पूजा अर्चना में भी वो पशु बलि देते थे। और उन्होंने सूची बना रखी है, कई सारे लोग हैं, देवता थे, जैसे Zeus, Dionysus, Apollo, Eros, Ares, Hermes, Kronos, Hephaestus, Poseidon, ये तो देवता थे। फिर Hera, Aphrodite, Athena, Artemis, Demeter, Hestia, Persephone आदि देवती देवियाँ थी। वे मानते थे कि देवता मनुष्यों की तरह ही होते हैं और देवताओं का भी परिवार होता है, और लेकिन उनमें क्या है कि थोड़ी ताकत ज़्यादा होती है। और साथ में वो भारतीयों की तरह एक बात और भी मानते थे कि देवता अमर होते हैं। उनका ये भी विश्वास था कि इस परिवार में पति पत्नी सब रहते हैं, उनका रिश्ता, और वे आकाश में कहाँ रहते हैं? वे आकाश में बादलों के अंदर माउंट ओलंपस जो पर्वत है वहाँ का, जो ग्रीस का सबसे ऊंचा पर्वत है, वहाँ पर वे देवता रहते हैं और वहाँ से वे धरती के मनुष्यों की जो गतिविधियाँ हैं उन पर नज़र रखते हैं। और ये जूस जो था वो देवताओं का राजा था और हीरा उनकी पत्नी थी। इसी तरह से सभी कलाओं और विद्याओं की अधिष्ठाता देवता हुआ करते थे। अथीना बुद्धि की देवी थी और अथेंस की संरक्षिका थी। उसी के नाम पर अथेंस का नाम अथेंस पड़ा। इससे जुड़े हुए अनेक मिथक और दंत कथाएं यूनान में प्रचलित थी। जब यूनान पर रोम का आधिपत्य हो गया तब भी यूनानी देव दे, देवी देवताओं का मान सम्मान पूर्ववत बना रहा। कुछ नए देवता अवश्य उसमें जुड़ गए, परंतु रोमन साम्राज्य ने अपने अधीन राज्यों पर अपना धर्म नहीं लादा। कविता, दवा, संगीत, विज्ञान के देवता अपोलो की पूजा अर्चना रोमन साम्राज्य में भी होती थी। बाद में जब रोमन साम्राज्य का पतन हुआ और ईसाई धर्म की पूर्ण प्रतिष्ठा हो गई, तब इन ग्रीक रोमन देवी देवताओं का भी विरोध आरंभ हो गया और कालांतर में बता दिया गया कि ये तो शैतान है। और जिस समय ग्रीक सभ्यता अपने सर्वोच्च शिखर पर थी, उस समय तक ईसाई धर्म का उदय नहीं हुआ था। हाँ, यहूदी धर्म का अवश्य ही उस समय उदय हो चुका था। यहूदी धर्म प्रचारक ये मानते हैं कि यहूदी धर्म की स्थापना 20वीं शताब्दी ईसा पूर्व में हो चुकी थी, बहुत पहले हो चुकी थी। तब से इस धर्म ने अनेक उतार चढ़ाव देखे। ये अकेश्वरवादी धर्म है और इसीलिए यूनान और रोम के काल में इन्हें अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। ओल्ड टेस्टामेंट इनका पवित्र धर्म ग्रंथ है। बाद में यहूदी धर्म के भीतर से ही ईसाई धर्म का उदय हुआ। ईसा मसीह का जन्म यरूशलेम के पास बेतलहम में हुआ था। ईसाई धर्म का प्रचार उनके शिष्यों ने किया और ईसवी सन का प्रारंभ भी इसी ईसा मसीह के वास्तविक जन्मकाल के आसपास कहीं होता था। प्रारंभ में जो लोग थे वो कहते हैं कि ये ईसाई भी यहूदी धर्म की ही एक शाखा है, अलग से कोई धर्म नहीं, क्योंकि स्वयं ईसा मसीह के माता पिता यहूदी थे।
ईसाई भी जो हिब्रू बाइबल है, उस हिब्रू बाइबल की उनतालीस पुस्तकों को मान्यता देते हैं कि ये भी बाइबल का हिस्सा है। और न्यू टेस्टामेंट की जो 27 पुस्तकें हैं उसको भी मानते हैं। और इस तरह ईसाइयों के अनुसार बाइबल में छियासठ पुस्तकें, कुछ लोग और अधिक संख्या घटा बढ़ा करके भी इस संख्या के बारे में विवाद है। माने अर्थात यह है कि बाइबल एक एक किताब नहीं है, बाइबल छियासठ किताब है और उन सब में कुछ कुछ लिखा होता है और सबको ये मानते हैं। यहूदी अपनी सिर्फ ओल्ड टेस्टामेंट को मानते हैं और ईसाई ओल्ड को भी मानते हैं और नई जो 27 किताबें हैं उनके भी, उनको भी मानते हैं। इनके बीच में विवाद भी था और विवाद का जो मुख्य कारण था वो स्वयं ईसा मसीह थे। ईसाई मानते हैं कि ईसा मानव रूप में ईश्वर है और उन्होंने हमारे पापों के लिए अपना बलिदान किया, इसीलिए ईसा मसीहा है। यहूदी कहते हैं नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं, वो एक सामान्य शिक्षक थे या एक सामान्य यहूदी थे और कुछ नहीं थे। इन विश्वासों की टकराहट हुई और कई बार खूनी संघर्ष में बदली। रोम के प्रथम रोमन कैथोलिक चर्च की स्थापना प्रथम शताब्दी में हो गई थी और स्वयं जीसस क्राइस्ट ने सेंट पीटर को इस चर्च का बिशप नियुक्त किया था। सन 30 में सेंट पीटर चर्च को यरूशलेम से रोम ले आए, वहीं पर थे, बाद में ये रोम में आ गए और उसके बाद में ये रोमन कैथोलिक चर्च के रूप में विख्यात है और जो बहुत वर्षों तक सारे यूरोप का शासन सूत्र भी धर्म के साथ राजनीति भी उनके केंद्र में थी। प्रारंभ में रोमन साम्राज्य में ईसाइयों को संदेह की दृष्टि से देखा जाता था, कहा कि ये पता नहीं क्या करते थे। इसके दो तीन कारण थे। एक कारण तो ये था कि ये ग्रीक रोमन देवी देवताओं को मानते ही नहीं थे और रोमी देव देवताओं का अगर कोई पूजा पाठ भी हो रहा होता था तो ये उसमें शामिल नहीं होते थे। और अपनी जो पूजा पाठ होती थी, अपने जो धार्मिक अनुष्ठान होते थे, वो बड़े गोपनीय तरीके से रहते। और इसलिए रोमन साम्राज्य को लगता था कि ईसाई चूंकि हमारे देवी देवताओं की पूजा नहीं करते, इसके कारण देवता हमसे नाराज हो गए और जब देवता नाराज हो गए तो रोम पर आपत्ति आने लगी। इस कारण उन्हें सजा, मुकदमा, अत्याचार, दंड आदि कई बार झेलने पड़ते थे और कई बार रोमन साम्राज्य में ईसाई धर्म पर प्रतिबंध भी लगा। इस तरह से बहुत लंबा चौड़ा इसका एक इतिहास है। पर सन 313 ईस्वी में ईसाई धर्म को रोम में कानूनी रूप से मान्यता मिल गई और सन 380 ईस्वी में सम्राट थियोडोसियस ने के शासन में ईसाई धर्म को रोम का राजधर्म बना दिया। 476 में जब रोमन साम्राज्य का पतन हुआ तब यह भी प्रचारित किया गया कि रोम के पतन का कारण ईसाई धर्मावलंबी है और ये काफ़ी दिनों तक एक लंबी बहस चली, लेकिन इस सारी बहस के अंदर इन धार्मिक झगड़ों के बीच में ये जो ईसाई धर्म है ये बराबर बना रहा। अब हम विचार करते हैं कि उस समय की भाषा क्या थी। जब हम कहते हैं कि अरस्तु ने ये लिखा तो बहुत बार ये प्रश्न उठ जाता है कि अरस्तु में किसमें लिखा, तो कहा ग्रीक में लिखा, तो ग्रीक तो थी नहीं, क्योंकि प्राचीन यूनान में ग्रीक नाम की कोई भाषा नहीं थी। ये आधुनिक ग्रीक है, वो अब की है। उस समय अनेक बोलियाँ थी और इन बोलियों का जो संबंध था दो तरह से, एक तो स्थान विशेष से इन बोलियों का संबंध था, यहाँ जो रहता है वो बोलेगा, और दूसरा कबीला विशेष है, जिस कबीले की एक भाषा। विकिपीडिया ने सब जानकारियाँ दी, उसके अंदर बहुत सारी इनके तथ्य मिलते हैं, जिसमें से ये सबसे जो पुरानी ग्रीक है वो मिसेनियम ग्रीक थी, जिसे लोग लीनियर बी लिपि में लिखते थे। इसी तरह दूसरी प्रणाली भी थी जिसे किप्रियाट सिलेबरी कहते हैं। पुरानी ग्रीक में केवल बड़े अक्षर थे, छोटे अक्षर बाद में आए जब स्याही का आविष्कार हुआ और कागज पर इनको लिखने की जरूरत महसूस हुई, प्रचलित हुआ तब। और जो आधुनिक ग्रीक भाषा है इसमें 24 वर्ण है और इसमें सभी छोटे और बड़े सभी वर्ण उसमें शामिल है। भाषा वैज्ञानिक होमर की भाषा को मिश्रित मिश्रित आयोनियाक मानते हैं। प्राचीन यूनान में सभी लोग अपनी अपनी बोलियों का ही प्रयोग करते थे। जो व्यक्ति ग्रीक नहीं बोल पाता वह या तो अतिथि है या विदेशी है। धीरे धीरे इन बोलियों का मानक रूप बनता गया और कुछ भाषा वैज्ञानिक कहते हैं कि बोलियों में भाषा में कोई फर्क है ही नहीं, भाषा और भी बोली ही है और बोली वह भाषा है जिसके पास थल सेना और समुद्री सेना, माने जिसको राज सत्ता का संरक्षण प्राप्त है, वो भाषा बोली भाषा बन जाती है। ग्रीक की बोलियों को विद्वानों में तीन भागों में बांटा, एक डोरिक, प्रायोगिक और आयोटिक। ये तीनों अलग अलग कबीलों की बोलियां थी। आज जब हम प्राचीन ग्रीक की चर्चा करते हैं तो एटिक आयोटिक को ही चर्चा की चर्चा सबसे पहले करते हैं। एटिक एटिका की बोली है, जगह है ये जिस क्षेत्र में अथेंस स्थित है। स्टीफन कॉल्विन ने एटिक आयोटिक के महत्व के कारणों पर विचार किया और उन्होंने कहा कि दो तीन बातों से ये महत्वपूर्ण, जिसमें से उन्होंने कहा पहली बात तो यह है कि इसी बोली में सर्वाधिक साहित्य लिखा गया। तो जब हम ग्रीक साहित्य देखते हैं तो वो एटिक आयोटिक में लिखा हुआ होता है, जिसमें त्रासदी, कामेदी, इतिहास, दर्शन, राजनीति, कानूनी व्याख्यान सब शामिल है। और PASHCHATYA KAVYASHASTRA की दृष्टि से अगर हम देखें तो प्लेटो और अरस्तु ने इसी बोली में अपने ग्रंथ लिखे, ये जानने की हमें बहुत जरूरत। दूसरी बात यह कि यूनान के अन्य हिस्सों की तुलना में यहाँ पर शिलालेख अधिक मात्रा में उपलब्ध है। हम जब प्राचीन इतिहास को ढूँढने लगते हैं तो शिलालेख बहुत महत्वपूर्ण है। तीसरी बात जो इसका महत्व यह है कि मकदूनिया के राजा ने अथेंस को अपने में कब्जे में कर दिया था और उसके विजय के उपरांत कोई ने बोली को राजकीय भाषा बनाया। ये भाषा भी एटिक आयोटिक पर आधारित है और इस कारण से ये भाषा बहुत ही महत्वपूर्ण है। और यूनान की भाषा या प्लेटो और अरस्तु की भाषा जो हमारे मतलब कि हमारे विषय से संबंधित है वो ये भाषा। उसके बाद में लेटिन और लेटिन का प्रादुर्भाव और विकास रोमन साम्राज्य में हुआ और ये रोमन साम्राज्य की भाषा थी।
लेकिन रोम में ग्रीक भाषा और उसके साहित्य का महत्व तो बराबर बना रहा, और इसलिए कहते हैं कि यूनानी रोमन दोनों एक ही सभ्यता है, क्योंकि वहाँ रोम में ये माना जाता था कि पढ़ा लिखा व्यक्ति वो है जिसको ग्रीक आती, और जिसको ग्रीक नहीं आती वो क्या पढ़ा लिखा। खाली लेटिन पढ़ने से आप विद्वान नहीं हो सकते। जैसे पुराने ज़माने में होता था कि भाषा के कवियों को अगर संस्कृत आती है तो विद्वान, या आजकल लगता है कि जिसको अंग्रेजी नहीं आती वो तो अच्छा पढ़ा लिखा नहीं। तो उस समय ग्रीक का बहुत महत्व था कि ग्रीक आपको आनी चाहिए। लेटिन साहित्य का जब औपचारिक जो शुरुआत है वो कहते हैं कि 240 ईसा पूर्व में हुआ, जब रोमन दर्शकों ने एक ग्रीक नाटक के अनुवाद का मंचन देखा। इसका रूपांतरण लिवियस एंडोनिस ने किया, जो दो सौ बहत्तर ईस्वी में युद्धबंदी बनाकर लाया गया था। और जो पहला जो कवि था लेटिन का उसे ग्रायस लेबियस उसको कहते हैं, और बाद में सिसरो, जूलियस सीजर, अगस्त आदि अनेक लेखक हुए। रोम में ईसाई धर्म के प्रचार के बाद ईसाई धर्म से प्रचारित जो साहित्य है बहुत ज़्यादा लिखा गया और उसका अनुवाद लेटिन में ग्रीक साहित्य का बहुत अनुवाद हुआ, और इस अनुवाद के कारण वो अधिकतर ग्रीक का अनुवाद हुआ। तो चूंकि ग्रीक परंपरा इस समय भी फली फूली। आगे चलकर इसी लेटिन से आधुनिक यूरोपीय भाषाओं का विकास हुआ, जिसमें अंग्रेजी, फ्रेंच, स्पेनिश आदि मुख्य है। इसके साथ ये भी ध्यान रखना चाहिए कि आज भी ये जो भाषाएं लिखी जाती है वो रोमन लिपि में ही लिखी जाती है। इसी तरह से महत्वपूर्ण चीज़ है बाइबल। बाइबल की क्या भाषा थी? बाइबल का शुरू समय यही है। तो बाइबल ग्रीक शब्द बिब्लिन का अनुवाद है, जिसका अर्थ होता है पुस्तक। ऐसा माना जाता है कि बाइबल में ईश्वर के वचन है, लेकिन ये ईश्वर ने अपने आप तो लिखा नहीं, लिखा तो मनुष्य ने होगा। तो उसे अंतिम रूप देने में लेखकों और संपादकों की कई पीढ़ियां लग गई, तब जाकर के बाइबल का एक रूप सामने आया। और जैसा हम जानते हैं कि बाइबल के दो रूप हैं, एक ओल्ड टेस्टामेंट है जो यहूदियों की बाइबल है, इसकी जिसकी रचना हिब्रू भाषा में हुई, और दूसरी ईसाइयों की बाइबल है जिसकी रचना अरेमिक में हुई, ऐसा कुछ वैज्ञानिकों का मानना। कुछ इतिहासकार कहते हैं कि स्वयं ईसा मसीह की जो भाषा थी वो भी अरेमिक थी। जूडिथ हेरिन के अनुसार न्यू टेस्टामेंट की भाषा ग्रीक कोइने है, अरेमिक नहीं है। इन संस्करणों बहुत कुछ सुधार परिष्कार हुए और ईसाई समाज में भ्रम की स्थिति बनने लगी। तब संत जेरोम को यह दायित्व सौंपा गया और जेरोम ने चौथी शताब्दी में ग्रीक, हिब्रू और अन्य पाठों का विश्लेषण, संपादन, संशोधन करके लेटिन में बाइबल का एक प्रामाणिक पाठ तैयार किया। इसके साथ ये भी चीज तथ्य जानना चाहिए कि लेटिन प्राचीन रोम साम्राज्य की तो राजभाषा थी, वे रोमन कैथोलिक चर्च की भी मान्य भाषा थी। बहुत ही महत्वपूर्ण है कैथोलिक मान्य, इसके धर्म की मान्यता। और सन 1960 तक रोमन कैथोलिक चर्च के जो सामूहिक अनुष्ठान होते थे वो लेटिन में ही होते थे। भले ही आपको कुछ समझ में आता हो नहीं आता हो, लेकिन वो जो पुरोहित है या धार्मिक करता लोग हैं वो लैटिन में ही बोलते थे। बाद में जाकर के अब ये थोड़ा बहुत परिवर्तन हुआ। ये एक परिप्रेक्ष्य था जो यूनान और रोम के साथ में महत्वपूर्ण है। ये जो राजनीतिक, धार्मिक और शिक्षा का जो सारा परिप्रेक्ष्य है, इस परिप्रेक्ष्य में अगर हम रोमन साहित्य को या ग्रीक साहित्य को देखें तो और चिंतन को देखें तो चिंतकों का ये विचार ये है कि रचना के बारे में विचार तब होता है जब पहले रचना हो जाती और इन इन्हीं विचारों से साहित्य सिद्धांतों का सूत्रपात होता है। पहले रचना रचती है और फिर उसको समझने के लिए निर्माण किया जाता है। ये एक मोटा, मोटी मान्यता। पाश्चात्य आलोचना का संक्षिप्त इतिहास लिखते हुए विम सेठ ने स्थापित किया कि कविता की उत्पत्ति के साथ ही कविता के सिद्धांत पैदा हुए और इसमें उन्होंने विम सेठ ने होमर का उदाहरण देकर के ये अपनी बात कही। प्राप्त जानकारी के अनुसार पश्चिम में सबसे प्राचीन कवि होमर है और उनकी इलियड और ओडिसी नामक दो बहुत महत्वपूर्ण रचनाएँ हैं और इसीलिए जो जो रचनाएँ उपलब्ध है वो उसी का उसी का महत्व है, बाकी चीज़ें तो मान लीजिए समाप्त हो गई। और इस क्रम में सबसे पहले होमर की चर्चा हम लोग करेंगे। होमर का रचना काल 850 ईस्वी पूर्व माना जाता। कुछ लोग ये मानते हैं कि होमर नाम का तो कोई व्यक्ति था ही नहीं। उस समय अनेक कवियों का जो समूह होता था उस समूह को होमर का नाम दे देते। फिर अधिकतर विद्वानों का ये भी मानना था कि होमर अंधा था और वे विभिन्न स्थानों पर भ्रमण करता रहता था तथा घूमने फिरने वाले जो लोग आते थे उनके साथ वो भी घूमता था और गीत गाता था। इस इलियड में उन्होंने ट्रॉय के विश्व प्रसिद्ध युद्ध का वर्णन किया। होमर कहते हैं कि महाकाव्य की प्रेरणा उन्होंने देवताओं से प्राप्त की, देवी प्रेरणा से की। होमर के साथ इन आरंभिक यूनानी चिंतकों के विचारों का सार संक्षेप करते हुए विम सेठ ने कहा कि कविता आनंददायक होती है, वह तो सहज रूप से प्रतिभा से ही आती है, इसे कला द्वारा सीखा जा सकता है। कविता चित्र की तरह होती है और शब्दों के कुशलतापूर्वक उपयोग से कविता बन जाती है। ये कुछ इस तरह की बातें होमर के समय में आई। इन प्रारंभिक बातों से ही चलकर के आगे चलकर पाश्चात्य काव्यशास्त्र का विशाल भवन तैयार हुआ। ये विचार यहाँ आरंभ में बहुत बिखरे बिखरे थे, आगे चलकर इनमें काव्यशास्त्र की गंभीर मान्यताएं निर्मित हो गई। इसलिए पाश्चात्य काव्यशास्त्र की विधिवत समझ प्राप्त करने के लिए इन प्रारंभिक यूनानी साहित्य सिद्धांतों की पृष्ठभूमि को और इन चिंतकों को जानने की जरूरत है। ये क्या थे ये विचारक, ये चिंतक क्या चिंतन करते थे? इस संदर्भ में एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि अथेंस के जो नागरिक थे वो तो जनतंत्र का जमाना था, इसलिए उनको पता था और वे जानते थे कि उनके लिखने का और कहने का और सोचने विचारने का मतलब होता था।
उनके सही या गलत निर्णय से अथेंस को फायदा या नुकसान हो सकता है, और इसलिए सारे चिंतक अथेंस को अपना मानते थे, अथेंस से प्रेम करते थे, इसलिए वे जो भी कहते थे उनमें उनका दृढ़ विश्वास होता था। इसलिए वे जोर देकर अपनी बात कहते थे कि उनका कहा हुआ ही सही है। प्लेटो ने जब कवियों को आदर्श राज्य से बाहर निकालने की बात की तो ये बात अथेंस के हित में थी। अरस्तु ने जब प्लेटो के मत का खंडन किया तो उनकी राय का अथेंस के भविष्य से संबंध था, इसलिए वे पूरी जिम्मेदारी से अपनी बात कहते थे। इस कारण अरस्तु प्लेटो पर कोई आरोप नहीं लगाते, वे अपना सच कहते हैं। इसी तरह से सुकरात को जो मृत्युदंड दिया गया वे भी अथेंस के हित में दिया गया, इसलिए इनके चिंतन के केंद्र में अथेंस का हित था। और फिर होता यह था कि अथेंस के जितने भी निर्णय होते थे वो सामूहिक बैठकों में निर्णय हुए होते थे, और इस, इसलिए उनकी ऐसी भाषा में, ऐसी शैली में, ऐसे पुष्ट तर्कों के साथ लोगों को अपनी बात रखनी होती थी ताकि दूसरे लोग उनसे सहमत हो जाए। इसी कारण प्राचीन जो यूनानी चिंतक है उन्होंने कविता के साथ साथ विस्तार से भाषण कला की बारीकियों पर भी बात की, और क्योंकि ऐसा नहीं होना चाहिए कि सही बात उचित तर्कों के अभाव में दब जाए और अथेंस को भारी नुकसान उठाना पड़े, इसलिए ये लोग बहुत जोर दे करके अपनी बात कहते थे। और कई बार ये लगता था कि ये भाषण कला पे क्यों लिख रहे हैं, जबकि ट्रेजेडी पर और कॉमेडी पे और महाकाव्य पर इनको लिखना चाहिए, लेकिन वो जोर इस पे देते। कारण इनका ये था कि उनका संदर्भ था अथेंस। हर बार अथेंस पर आक्रमण होता था, स्पार्टा आक्रमण कर रहा, कभी कोई आक्रमण कर रहा, युद्ध की स्थिति में हमेशा पर्सिया आक्रमण करता, कभी सब नगर राज्य मिलकर झगड़ते थे, कभी अलग-अलग उनको अपने अस्तित्व रक्षा के लिए लड़ना पड़ता था। ये संदर्भ इस दार्शनिक चिंतन में भी था। Homer, Hesiod, Pindar, Gorgias, Aristophanes, Socrates, Plato, Pherecydes, Aeschylus, Sophocles, Euripides, अरस्तु आदि विचारक लेखक चिंतक यूनान में हुए और जिनकी ख्याति, यथावत ख्याति आज भी बनी हुई है। अथेंस के दार्शनिकों, विचारकों और आलोचकों में एक और बात भी बहुत महत्वपूर्ण थी कि उनमें से कोई भी आज के अर्थ में काव्यशास्त्री नहीं था। वे तो मूल थे, अथेंस के नागरिक थे, पढ़े लिखे थे और अपने नगर के सर्वांगीण विकास में रुचि रखते थे, इसलिए उन्होंने लगभग सभी विषयों पर लिखा। सुकरात दार्शनिक थे, प्लेटो राजनीतिक चिंतक और दार्शनिक थे। उन्होंने विचारों का सिद्धांत निर्मित किया। दर्शन और राजनीति उनका मुख्य विषय था और उन वे अपनी अकेडमी चलाते थे और उस अकेडमी में अथेंस के विद्यार्थियों को पढ़ाते थे और स्वयं प्लेटो दर्शन पढ़ाते थे। अरस्तु प्लेटो के शिष्य थे और 80 वर्ष की अवस्था में तीन सौ उनचास ईसा पूर्व में प्लेटो की मृत्यु हुई। 18 वर्ष तक अरस्तु प्लेटो के साथ रहे। प्लेटो की मृत्यु के 14 वर्ष बाद अरस्तु ने अपनी एकेडमी खोली। वहाँ पर भी कुछ आपस में थोड़ा प्लेटो की मृत्यु के बाद में थोड़ा विवाद सा हुआ और उसके बाद में अरस्तु जो हुआ चले गए दूसरे नगर राज्य में। अरस्तु की व्यवहारिक बुद्धि से प्रभावित हुए मकदूनिया के राजा, और उन्होंने जब पता चला कि उस एकेडमी में वहाँ अथेंस में अरस्तु ठीक से महसूस नहीं कर रहे, तो वो मकदूनिया आ गए और वो नेपोलियन के वो गुरु बन गए। और फिर बाद में इसी मकदूनिया ने अथेंस को पराजित किया और फिर इस तरह से सारा यूनान रोमन साम्राज्य में विलीन हो गया। जब रोमन साम्राज्य रहा तब तक ग्रीक साहित्य को पढ़ना एकदम अनिवार्य था और वे जानते थे रोमन लोग कि प्लेटो और अरस्तु ने क्या-क्या कहा था, इसलिए ग्रीक साहित्य रोमन साम्राज्य में उपलब्ध था और तब तक रोमन साम्राज्य रहा तब तक ग्रीक साहित्य और संस्कृति भी रही। और आगे जब यूरोपीय चिंतन का विकास हुआ तो यही ग्रीक रोमन जो परंपरा है चिंतन की, जो बाद में सिसरो और दूसरे चिंतक जो रोमन साम्राज्य में विकसित हुए थे वो आए, उन्होंने अपने कुछ रचनाएं की। लेकिन ये सारा जो प्राचीन वैभव है वो प्राचीन वैभव इस समय तक उपलब्ध हुआ और उसके बाद में जो यूरोपीय चिंतन है उस यूरोपीय चिंतन का विकास हुआ।